Hi everyone, welcome back to my channel. तो टाइटल देख के आपको पता चल ही गया होगा आज का वीडियो का टॉपिक क्या है। आज मैं शेयर करने वाली हूँ my top ten Amazon favourites and ये वीडियो में जो भी प्रोडक्ट मैं शेयर करूँगी वो ज़्यादातर होम रिलेटेड स्टफ है एंड कुछ कुछ पर्सनल रिलेटेड है। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आएगा। So let's get started. Guys, product share करने से पहले मैं आपको बता दूं, amazon में अभी ग्रेट रिपब्लिक सेल आने वाला है फ्रॉम 17 टू 28 जैन, जहां पे आपको बहुत सारी चीज़ों में अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स मिल सकते हैं। तो इस वीडियो में जो भी प्रोडक्ट्स मैं शेयर करूंगी उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट पसंद आया तो उस लिंक को क्लिक करके आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहला प्रोडक्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट जो मैंने रिसेंटली लिया है वो है ये बॉश का Drill Machine. सो जब से मैं दिल्ली से गोवा मूव इन की हूँ ना, यहाँ पे चीज़ें मतलब काफ़ी मुश्किल से होती है। जैसे दिल्ली में रहने से क्या अर्बन कंपनी वगैरह है जहाँ पे आप online में बुक कर सकते हैं, आपको एसी रिपेयर करना है, आपको कारपेंटर का रिक्वायरमेंट है, आप कुछ भी कर सकते हैं। बट वो सारे फैसिलिटीज़ गोवा में नहीं है। यहाँ पे लोग ना काफ़ी सुस्त रहते हैं, बिल्कुल भी काम करने में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। तो अगर मैं आज कॉल करती हूँ कि मेरे को कोई ड्रिल करना है, वो दो तीन दिन बाद आते हैं एंड इसी चक्कर में मेरा वीडियो भी अपलोड करना काफ़ी लेट हो गया है एंड मेरा घर भी बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं रह रहा था। तो I was मतलब बहुत ही ज़्यादा पिस्ड ऑफ हो गई थी मैं और then I decided कि नहीं, मैं अपने से ही ड्रिल मशीन ले लेती हूँ, मेरे को काफ़ी किफ़ायती भी पड़ेगा और ये डेली डेली का मैं हेडेक नहीं पालना चाहती थी कि मैं किसी को रिक्वेस्ट करूँ कि आके कोई ड्रिल कर दे, वो सब झमेला मैं नहीं <laughs> पालना चाहती थी। इसीलिए मैंने ये बॉश का ड्रिल मशीन में मैंने इन्वेस्ट किया एंड ये कुछ इस तरीके के ब्रीफकेस में आता है एंड ड्रिल मशीन के साथ साथ बहुत सारे अलग अलग चीज़ें भी इसके अंदर मिलती है। तो ये कुछ इस तरह से खुलता है एंड इसके अंदर इस तरीके के मैनुअल्स वगैरह है जहाँ पे आप देख के ड्रिल कैसा यूज़ करना है वो सब देख सकते हैं। यहाँ पे जो मेजरिंग टेप भी आता है और दूसरे दूसरे जो नेल्स होते हैं स्क्रू ड्राइवर जैसे वो सब भी है। यहाँ पे ड्रिल के अलग अलग साइजेस में सारी चीज़ अवेलेबल है और यहाँ पे यूटिलिटी नाइफ भी है और साथ में इसमें स्क्रू एंड प्लग्स के तीन पैकेट्स आते हैं, तो आपको अलग से ख़रीदना नहीं पड़ेगा, इसी किट में इतने सारी चीज़ें मिल जाती है। और यहाँ पे ड्रिल मशीन है, साथ में यहाँ पे हैमर है। और सबसे बेस्ट पार्ट मेरे को ये मेजरिंग वाला लगा। इसमें आप जो भी आपका पेंटिंग्स वगैरह है वो स्ट्रेट है कि नहीं आप यहाँ पे मेज़र कर सकते हैं। यहाँ पे ये बता देता है कि ये स्ट्रेट है कि नहीं या फिर थोड़ा सा इंक्लाइंड है। तो इसी ब्रीफ केस में आप देख सकते हैं बहुत सारे चीज़ें दी गई है एंड ड्रिल करना भी काफ़ी इजी है। तो आप भी अगर इस सब चीज़ से जूझ रहे हैं कि आपको कारपेंटर नहीं मिल रहा है एंड आपको ड्रिल करने के लिए मशीन नहीं है, आप इस तरीके के किट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें आ जाती है एंड ये लॉन्ग रन का इन्वेस्टमेंट है, आपको टेंशन पालने की कारपेंटर की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट मैंने amazon से कर्टन्स मंगवाया है मेरे ये नए अपार्टमेंट के लिए। यहाँ पे जो विंडो है वो काफ़ी बड़े साइज़ का है, लाइक 8.5 फीट का कर्टन्स मेरे को लगता। पहले जो भी मेरे पास कर्टन्स थे वो 7 फीट के थे एंड सारे कलरफुल थे, बट अब की बार मैं चाहती थी कुछ अच्छा क्वालिटी के कर्टन्स में इन्वेस्ट करूँ। ऑल्सो मैं चाहती थी कि मतलब ये थोड़े से डार्क कर्टन्स हो ताकि रूम का जो कलर है वो थोड़ा सा डार्क हो जाए, क्योंकि यहाँ पे एक तो बड़ा विंडो है, ऑल्सो गोवा में काफ़ी गर्मी होती है। एंड अभी भी आप देख सकते हो मैंने कर्टन्स को साइड करके ये वीडियो फिल्म कर रही हूँ एंड काफ़ी ब्राइट हो जा रहा है रूम। तो दिन के टाइम में ना काफ़ी मतलब सन भी ब्राइट रहता है तो रूम गर्मी भी लगता है, ऑल्सो मतलब बहुत ज़्यादा लाइटेड लगता है। तो उनको डार्क करने के लिए मैंने डार्क कलर कर्टन्स मंगवाया है। तो बेडरूम के लिए मैंने Grey Curtains मंगवाया है। कर्टन्स की क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे से डार्क हो जाता है एंड रूम को भी थोड़ा सा कूल डाउन रखता है। एंड मैं अपने लिविंग रूम के लिए अगेन ब्लू कलर का कर्टन्स मंगवाई हूँ जिसमें इस तरीके के डिज़ाइन हुए हैं। ग्रे एंड Blue Curtains मैंने लिव प्योर ब्रांड से मंगवाया है। प्राइस अगर बोलूँ तो थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। मेरे लिविंग रूम एंड टेरेस को डिवाइड करने के लिए एक बहुत ही बड़ा ग्लास डोर है एंड दिन के टाइम में रूम काफ़ी मतलब ना हीटअप हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो उससे थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए, रूम को थोड़ा सा टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए मैंने डार्क कलर के कर्टन्स मंगवाया है। बट उसके साथ साथ मैंने लिनन वाला ब्रांड से वाइट कर्टन्स मंगवाया है जिसका क्वालिटी भी अगेन लिनन मटेरियल का था। तो मैं थोड़ा सा कॉम्बिनेशन करना चाहती थी ब्लू एंड वाइट। बहुत ज़्यादा ब्लू करने से भी वो रूम का कलर अच्छा नहीं दिखता, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कॉम्बिनेशन किया है एंड लगाने के बाद भी काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आप कर्टन्स देख रहे हैं तो live pure brand and linen वाला से देख सकते हैं, उनके डिज़ाइंस भी बहुत अच्छे हैं एंड ऑल्सो बहुत ही अच्छा क्वालिटी के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। एंड नेक्स्ट मैं थोड़ा सा होम डेकोरेटिंग चीज़ें शेयर करूँगी। तो मैंने दिवाली के टाइम में ये Dhuni लिया था। Dhuni परचेज़ करते टाइम मैंने बहुत सारे ब्रांड को देखे हैं, रिव्यू पढ़े हैं, क्योंकि मेरे को अगेन थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी वाला Dhuni लेना था जिसकी डिज़ाइन भी बहुत ही अच्छी है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं बहुत ही यूज़ कर चुकी हूँ। एवरी इवनिंग मैं कोशिश करती हूँ कि इसे जो छोटा वाला धूप आता है उसे लगाओ। धूप के भी बहुत ही अच्छे अच्छे ब्रांड मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, उनके फ्रेगनेंस बहुत ही अच्छे हैं। कुछ इंस्टाग्राम हैंडल भी मैं शेयर कर दूंगी। वही धूप से मैं ये Dhuni को लगाती हूँ एंड इससे जो वो धुआं निकलता है ना, आपको अंदर से ही लगेगा कि कितना एक पॉजिटिव वाइब क्रिएट हो रहा है एंड अंदर से ही अच्छा लगता है। तो मैं एवरी इवनिंग या कभी कभार कभी पूजा का डे है तो मैं दिन में भी कभी कभार जला देती हूँ एंड मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। ये डेकोरेटिव भी है एंड ऑल्सो थोड़ा सा पीस ऑफ माइंड के लिए भी बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने इस तरीके का Dhuni amazon से लिया है। नेक्स्ट मैंने अगेन दिवाली के टाइम में ये ट्वेल्व सेट का Candles मंगवाया है एंड ये बैटरी ऑपरेटेड कैंडल है जिसमें इस तरीके का स्विच आता है और जलाने के बाद ये कुछ इस तरीके का लगेगा। अभी तो बहुत ज़्यादा ब्राइट है तो आपको दिख नहीं रहा है, बट जलाने के बाद डिसेंट अमाउंट ऑफ लाइट आता है। एंड बेस्ट पार्ट है इसमें सारे बैटरीज डले हुए आते हैं, आपको एक्स्ट्रा लगाने का ज़रूरत नहीं है। एंड ये काफ़ी दिन तक भी चलता है। दिवाली के टाइम मैंने ऑलमोस्ट सारे Candles को लाइट कर दिया था एंड अभी भी इसमें सारे Candles जल रहे हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट मैंने रिसेंटली लिया है एंड मेरे प्रीवियस वीडियो में ही मैंने शेयर किया है, जो है ये छोटू सा स्टूल। ये बहुत ही मतलब मेरे को अच्छा लगा एंड काफ़ी सस्ते रेट में मेरे को मिला है। मैं बिलीव ही नहीं कर सकती थी कि आ, कुछ 300 या 400 रुपीज़ का मेरे को ये स्टूल पड़ा है। एंड इसमें ये लेग्स डिटैचेबल आते हैं, आप ऐसे ही इसको राउंड कर करके फिक्स कर सकते हैं। एंड मैं बोलूँ क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, आप इसके ऊपर छोटे मोटे चीज़ों से सजा सकते हैं। तो 400 रुपीज़ का एक छोटा सा स्टूल काफ़ी अच्छा लगता है। आप बेड साइड में भी इसे सजा सकते हैं या लिविंग रूम के एक कॉर्नर में सजा सकते हैं। मैं इसे अपने एंट्री वे के लिए ली हूँ, जिसके ऊपर मैं एक फ्लोटिंग वाला सजाई हूँ। वो क्या है मैं नेक्स्ट शेयर करूँगी। तो जैसा मैंने बताया था कि टेबल के ऊपर मैंने एक फ्लोटिंग वाला लिया है जो एक ग्रे मोड ब्रांड का ये फ्लोटिंग वाला है। इसे मैं ऐसे नहीं दिखा सकती हूँ क्योंकि इसमें ऑलरेडी मैंने पानी और कुछ फ्लावर से सजा दिया है, बट यहाँ पे मैं एक क्लिप शेयर कर दूँगी। सो, इसका थोड़ा सा बैक स्टोरी बता दूँ। पहले मैंने ये वाला चूज़ किया था, यहाँ पे मैं फ़ोटो ऐड कर दूँगी जिसमें दो Elephant है एंड यहाँ पे आप फूल वगैरह से फ्लोटिंग कर सकते हैं। मेरे को ये बहुत ही अच्छा लगा एंड रिव्यू भी इसके बहुत अच्छे थे, बट समहाउ पता नहीं ये वाला पीस इन लोग गोवा में डिलीवर नहीं करेंगे, पता नहीं क्यों। दूसरा सामान आ गया बट वो नहीं आया। I was very pissed off कि ये वाला क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि यही वाला मेरे को चाहिए था। बट uh, फिर उसके बाद मेरे को ये पीस अच्छा लगा एंड ये कंक्रीट का बना है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये बैम्बू भी कंक्रीट का है, काफ़ी रियलिस्टिक लगता है, बट मेरे को ये Elephant वाला ज़्यादा पसंद आया था। मे बी मैं फ्यूचर में इसे ट्राई करूँगी अगेन यहाँ पे ऑर्डर करने का। अगर नहीं हुआ तो मैं कोई दूसरे एड्रेस में ऑर्डर करूँगी एंड ये वाला तो मैं डेफिनेटली परचेज कर रही हूँ। तो अगर आपको ये जो मैंने पीस शेयर किया है वो अगर पसंद नहीं आया तो डेफिनेटली इसे आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस ब्रांड में बहुत सारे इस तरीके के URULI वाले डिज़ाइंस हैं जो आप अपने घर के कॉर्नर में सजा सकते हैं। तो डेफिनेटली ये ब्रांड एंड इनके जो भी प्रोडक्ट्स है उसको ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा। नेक्स्ट मैं आपके साथ एक ऑर्गेनाइजर शेयर करूंगी एंड मेरे को ऐसा लग रहा है मैं पाँच तीन वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ, बट स्टिल ये वीडियो में मैं रेकमेंड करूँगी जो है इस तरीके का बैग जिसमें आप बहुत सारे कपड़े वगैरह रख सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी साइज़ कितनी है, बहुत ही बड़ा है एंड बहुत सारे कपड़े इसके अंदर आ जाते हैं। ये थोड़ा सा आपको ज़्यादा पड़ेगा बट मैं आपको बताऊँ ये लॉन्ग रन के लिए बहुत ही अच्छा है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे प्लास्टिक का कुछ नहीं है, सारा चीज़ कपड़े का है एंड जिप की भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो आप इस तरीके के बैग ले सकते हैं अगर आपकी भी वार्डरोब में बिल्कुल भी जगह नहीं हो रहा है एंड अगर जगह भी है तो आप इस तरीके के बैग में रखेंगे ना तो डस्ट वगैरह से भी आपका कपड़ा ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट मैं शेयर करूंगी उससे पहले आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। आप सभी मेरे को ये बताइए कि कौन-कौन प्लानर यूज़ करता है। जो भी प्लानर यूज़ करता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि नेक्स्ट प्रोडक्ट मैंने ये प्लानर लिया है एंड मैं हर साल प्लानर खरीदती हूँ, लास्ट थ्री ईयर से प्लानर खरीदती हूँ एंड मैंने अब की बार अगेन इंक बकेट का प्लानर लिया है। इससे पहले वाले ईयर में भी मैंने इंक बकेट का प्लानर यूज़ किया है। इसमें बहुत सारे सेक्शन हैं जहाँ पे आप चीज़ों को प्लान करके रख सकते हैं, जैसे आपका विजन क्या है, आपका गोल क्या है, आप क्या अचीव करना चाहते हैं। सो यस, मैंने अब की बार ये इंक बकेट का प्लानर लिया है। I guess Amazon में ये वाला अभी अवेलेबल नहीं है, उसका दूसरा कलर अवेलेबल है, उसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एंड जो भी सारी प्रोडक्ट्स मैं शेयर कर रही हूँ उन सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेफिनेटली रहेगा। सो या मैंने अब की बार ये प्लानर लिया है। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो शेयर करूँगी वो मेरे जैसे लोग के लिए है जिसको सीवियर बैक पेन है। तो मेरे बर्थडे के टाइम में मेरे को ये गिफ्ट मिला था मेरे फ्रेंड के थ्रू और ये एक कुशन है जो आप बैक के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसके पीछे इस तरीके का लॉक करने का भी आता है, तो आप चेयर में इसे फिक्स कर सकते हैं, ये इधर उधर स्लिप नहीं होता है। एंड इसे मैं हर जगह लेके जाती हूँ, मतलब जब कभी भी मैं रोड ट्रिप कर रही हूँ या फिर कोई कहीं पे भी जाती हूँ तो ये मेरा कार में ही रहता है, पीछे मैं सपोर्ट की तरह इसे यूज़ करती हूँ, या फिर जब भी मैं डीआईवाई शूट करती हूँ तो मेरे बैक के लिए ये मैं यूज़ करती हूँ, या एडिटिंग वगैरह के लिए ये काफ़ी सपोर्ट करता है। अगर आपको मेरे जैसा प्रॉब्लम है कि बैठ के काम करने में दिक्कत होता है तो आप इस तरह के कुशन ले सकते हैं। I am telling you guys, बहुत ही ज़्यादा चेंज आपको फील होगा, पेन बिल्कुल नहीं होगा एंड आप कंफर्टेबली बैठ के काम कर सकते हैं। एंड the last product जो मैं शेयर करूँगी वो है इस तरीके का गोल्डन का स्पून सेट।
दिखाने से पहले मैं आपको बता दूं, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव आता है। लाइक इसमें सिर्फ पाँच का सेट आता है somewhere around one thousand rupees, but इसकी जो क्वालिटी है ये बहुत ही अच्छा है। मतलब आ, मेरे को कंटेंट क्रिएट करना रहता है, अगर कोई मैं फूड वीडियो शेयर कर रही हूँ या फूड रिलेटेड कंटेंट शेयर कर रही हूँ तो इस तरीके के स्पून में सजावट करने में अच्छा लगता है। या फिर आपके घर में अगर गेस्ट आते हैं एंड आप चाहते हैं थोड़ा सा फैंसी डिनर अरेंज करना या लंच अरेंज करना, तो इस तरीके के स्पून से आप अगर डाइनिंग टेबल में सजाएंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। तो इसमें आता है एक बटर नाइफ, साथ में एक बड़ा सा स्पून, एक डेजर्ट स्पून एंड दो साइजेस के फॉर्क भी आते हैं। तो थोड़ा सा लंबा साइज़ का फॉर्क है एंड ये एक छोटा साइज़ का फॉर्क है। मेरे को इस तरीके के क्वालिटी में कोई सस्ते प्राइस में नहीं मिला था, जो भी मिला था उसका क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। तो क्वालिटी वाइज मैं बोलूँ तो बहुत अच्छा है, बट जस्ट अ कंप्लेन कि इसमें अगर दो तीन सेट मिल जाता तो काफ़ी अच्छा होता। सो या गाइज, ये था आज का video my top ten Amazon favourites. I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर दीजिएगा। ऑल्सो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलेगा। आप इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट एंड काफ़ी एक्टिव रह रही हूँ। सो या इंस्टाग्राम का लिंक भी मैं यहाँ स्क्रीन में शेयर कर दूँगी। सो विद दिस मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।